हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आज अपन स्टार्ट करेंगे RBSE board chapter wise PYQ series जो कि Chemistry की ले रहे हैं अपन। उसमें अपन चैप्टर नंबर फोर करने वाले हैं जो कि है डी एंड एफ ब्लॉक। तो सबसे पहले अपन स्टार्ट करते हैं बोर्ड एग्जाम 2013 के क्वेश्चन से। सबसे पहला क्वेश्चन है कि जेड एन सी डी और एच जी जो होते हैं उन्हें ट्रांजिशन एलिमेंट क्यों नहीं मानते। तो देखो, पहले अपन इस कंसेप्ट को समझ लेते हैं कि ट्रांजिशन एलिमेंट कौन से होते हैं। कि जो भी डी ब्लॉक एलिमेंट है उनमें अगर डी टेन कॉन्फ़िगरेशन नहीं होना चाहिए। किस किस में नहीं होना चाहिए उनके, या तो उनके ग्राउंड स्टेट में, ग्राउंड स्टेट मतलब जब जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं अपन उन एलिमेंट का, तो उनमें या तो डी टेन नहीं होना चाहिए, या फिर उनके किसी भी एक ऑक्सीडेशन स्टेट में भी डी टेन नहीं होना चाहिए। डी नाइन चलेगा, डी एट चलेगा, बोले तो पार्शियली फिल्ड डी ऑर्बिटल होना चाहिए, या तो ग्राउंड स्टेट में या उनकी कोई कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट में। अगर पार्शियली फिल्ड डी ऑर्बिटल है तो उसे अपन ट्रांजिशन एलिमेंट कहेंगे। तो अब तो बड़ा आसान है कि ये कह रहा है जेड एन सी डी और एच जी को ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं मानते, तो क्यों नहीं मानते? ऑब्वियस है कि उनके जो ग्राउंड स्टेट होगी और जो उनकी कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट होगी उन सब में डी टेन कॉन्फ़िगरेशन ही है। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, अगर किसी एलिमेंट के ग्राउंड स्टेट में डी टेन कॉन्फ़िगरेशन नहीं है, मतलब डी वन चलेगा, डी वन से लेकर डी नाइन तक चलेगा, अगर ऐसा है और साथ ही साथ में उसके किसी भी कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट में कम से कम या तो ग्राउंड स्टेट में या किसी भी एक कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट में, सब में से किसी एक में भी अगर डी वन से डी नाइन के बीच का कॉन्फ़िगरेशन है, बोले तो पार्शियली फिल्ड डी ऑर्बिटल है, तो उसे ट्रांजिशन मानना। अगर सब में डी टेन कॉन्फ़िगरेशन है तो उसे ट्रांजिशन नहीं मानेंगे। तो जेड एन सी डी और एच जी के केस में ग्राउंड स्टेट में भी डी टेन कॉन्फ़िगरेशन होता है और उनकी जो कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट होती है जो कि प्लस टू होती है उसमें भी डी टेन कॉन्फ़िगरेशन होता है, इसलिए उसे ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं मानेंगे। नेक्स्ट है what is the shape of chromate ion and draw its structure. तो टेट्राहेड्रल शेप होता है और ये क्रोमेट आयन का क्या है, स्ट्रक्चर है। नेक्स्ट है T I plus four ion is colourless give reason. अब देखो अगेन इसको समझो, अगर किसी भी आयन को अपन को कलरलेस या कलरफुल शो करना है तो उसमें अनपेयर्ड डी इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। अगर अनपेयर्ड डी इलेक्ट्रॉन है तो वो कलरफुल होगा, अनपेयर्ड डी इलेक्ट्रॉन नहीं है तो वो कलरलेस होगा। तो पहले अपन टाइटेनियम का एटॉमिक नंबर लिखा, उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखा, इसके बाद प्लस फोर का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, प्लस फोर का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मतलब चार इलेक्ट्रॉन निकालने हैं, तो पहले दो में से फोर एस में से दो निकाल लिए, फिर और निकालने तो इधर से भी निकाल दिए, तो ये कॉन्फ़िगरेशन हो गया। अब इसमें तो अनपेयर्ड डी इलेक्ट्रॉन है ही नहीं और नहीं है इसलिए कलरलेस होगा।
नेक्स्ट है जिंक जो है वो ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं माना जाता, क्यों? अगेन सेम है, जिंक का कॉन्फ़िगरेशन लिखा अपन ने four S two three D ten, तो ग्राउंड स्टेट में देखो डी टेन कॉन्फ़िगरेशन आ रहा है, आ रहा है। और इसकी एक ही कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट होती है जिंक प्लस टू, उसमें यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन निकालेंगे, पहले आउटरमोस्ट सेल से निकलते हैं और अभी भी डी टेन कॉन्फ़िगरेशन है, तो zinc has completely filled d orbital in both ground state and common oxidation state, इसलिए ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है। Next again T I plus three और टी आई प्लस फोर, इन दोनों में कलरलेस और कलरफुल समझाने, तो ये टाइटेनियम का लिख दिया, एक बार टी आई प्लस थ्री बनाया, एक बार टी आई प्लस फोर बनाया। जब प्लस फोर बनाया तो चार इलेक्ट्रॉन निकालने, तो इधर से भी गए इधर से भी गए, तो ये कॉन्फ़िगरेशन हो गया। और प्लस थ्री करने हैं तो पहले दो इधर से फिर एक इधर से, तो थ्री डी वन, तो ये थ्री डी वन वाला अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रह गया, क्योंकि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है इसलिए ये T I plus three coloured है और ये कैसा होगा, कलरलेस। नेक्स्ट है what is lanthanoid contraction. Lanthanoid contraction क्या होता है? तो लेंथेनम के बाद वाले एलिमेंट को क्या कहते हैं, लेंथेनॉइड कहते हैं, ठीक है। अब इन सारे एलिमेंट में जब लेफ्ट टू राइट की तरफ अपन मूव करते हैं तो धीरे धीरे एटॉमिक साइज क्या होती है, डिक्रीज होती है। और इस डिक्रीज होने का कारण होता है कि लेफ्ट टू राइट जाने पर एक तो जेड इफेक्टिव बढ़ता है, साथ में फोर एफ की जो सील्डिंग पावर होती है वो पुअर होती है, इसलिए लेफ्ट टू राइट जाने पर एटॉमिक साइज कंटिन्यूअस मैनर में घटती रहती है। और इन सारे लेंथेनॉइड की जो साइज घटी है उसका पूरे का एक साथ इफेक्ट क्या कहलाता है, लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन। तो लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है, lanthanoid show a regular decrease in atomic and ionic radii from lanthanum to lutetium, ठीक है। और the cumulative effect of the contraction of lanthanoid उसे कहते हैं लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है why is the highest oxidation state of a metal exhibit in its oxide and fluoride. तो देखो हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट के लिए उसे इलेक्ट्रॉन क्या करने पड़ेंगे, रिलीज करने पड़ेंगे, या वो मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के साथ में होना चाहिए। और मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट कौन से होते हैं, फोन, फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। तो फ्लोरीन और ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, तो वो सामने वाले से आसानी से ऑक्सीडेशन करवा देते हैं, ठीक है। तो that's why highest oxidation state metal की जो होती है वो किसके साथ होती है, ऑक्साइड और फ्लोराइड के साथ। क्या लिखेंगे, both oxygen and fluorine has high electronegative element, so both have high oxidizing power और stabilizing highest oxidation state of metal. Highest oxidizing power का क्या मतलब है, सामने वाले जितना इलेक्ट्रॉन लूज करवा सकता है वो करवाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है silver has completely filled d orbital in its ground state, फिर भी उसे ट्रांजिशन स्टेट क्यों मानते हैं? तो देखो ट्रांजिशन स्टेट कहलाने के लिए अपन को किस किस में चेक करना होता है, ग्राउंड स्टेट में भी करना होता है और कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट में भी चेक करना होता है। क्वेश्चन में सिर्फ ग्राउंड स्टेट का दे रखा है, तो ये सिल्वर का कॉन्फ़िगरेशन लिखा ग्राउंड स्टेट का, हाँ भाई इसमें डी टेन कॉन्फ़िगरेशन है, लेकिन उसकी दो कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट होती है, एजी प्लस और एजी प्लस टू। तो एजी प्लस में तो एक इलेक्ट्रॉन निकालेंगे तो यहाँ से निकल गया, अभी भी डी टेन है, लेकिन एजी प्लस टू में डी नाइन है।
और इसकी वजह से सिल्वर कैसा है, transition element. Same question copper में भी आ सकता है, सेम पैटर्न का। नेक्स्ट है एक्टिनॉइड कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है, सेम लेंथेनॉइड के जैसे जैसे एक्टिनॉइड जो होते हैं वो रेगुलर डिक्रीज शो करते हैं एक्टिनियम से लॉरेंसियम तक, और जो पूरा क्यूमुलेटिव इफेक्ट होता है वो एक्टिनॉइड सीरीज, एक्टिनॉइड सीरीज का वो एक्टिनॉइड कॉन्ट्रैक्शन कहलाता है। एक और चीज, एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि लेंथेनॉइड और एक्टिनॉइड कॉन्ट्रैक्शन में से कौन सा कॉन्ट्रैक्शन ज्यादा होता है। तो देखो कॉन्ट्रैक्शन में अभी मैंने बताया, एक तो क्या होता है लेफ्ट टू राइट जाने पर इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है, वो तो दोनों में ही बढ़ रहा है। लेकिन दूसरा कारण था कि एफ ऑर्बिटल की पुअर सील्डिंग, तो जो फाइव एफ की सील्डिंग होती है वो फोर एफ से भी कम होती है। यही वजह है कि एक्टिनॉइड कॉन्ट्रैक्शन जो है वो लेंथेनॉइड से भी ज्यादा शो करता है। तो ये अलग से एक क्वेश्चन हो सकता है, इसलिए मैंने यहाँ अटका दिया। नेक्स्ट है अपने 2015 के क्वेश्चन। अगेन पहला क्वेश्चन है लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है, ये अपन ने लिख चुके हैं। दूसरा है कि what are the interstitial compound और गिव एग्जाम्पल। तो देखो अगर किसी भी एलिमेंट का क्रिस्टल लैटिस देखते हैं तो उन लैटिस के बीच में कितना भी पास पास में अपन पार्टिकल बना दे, उनके बीच बीच में गैप रह रहा है, इन गैप को कहते हैं इंटरस्टिशियल स्पेस। ट्रांजिशन एलिमेंट के केस में ये स्पेस बड़ा होता है और बड़ा होने की वजह से यहाँ पर छोटे एटम जैसे कि हाइड्रोजन, कार्बन, नाइट्रोजन वो फिट हो सकते हैं। तो ट्रांजिशन एलिमेंट के इंटरस्टिशियल स्पेस में अगर ये छोटे छोटे एलिमेंट ट्रैप हो जाए तो उससे जो कंपाउंड बनेगा उसे इंटरस्टिशियल कंपाउंड कहते हैं। तो those compound which are formed when small atom like hydrogen, carbon, nitrogen are trapped inside the crystal lattice of metal, they are usually non stoichiometry, या कोई स्टोइकियोमेट्री नहीं होती, ये नॉन कोवेलेंट होते हैं, ना आयोनिक होते हैं, ठीक है। जैसे टी आई सी, ये दो तीन एग्जाम्पल भी आप याद रखें। इसके टाइटेनियम के क्रिस्टल में जो कार्बन है वो ट्रैप हो रखा है, मैग्नीज के क्रिस्टल में नाइट्रोजन, आयरन के क्रिस्टल में हाइड्रोजन। नेक्स्ट है अपन को स्पिन ओनली, क्या है कि स्पिन ओनली मैग्नेटिक मोमेंट बताना है किसका, एम प्लस टू, और उस एम का एटॉमिक नंबर दे रखा है 29। देखो इस तरह के क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार आपको देखने को मिलेंगे आज के वीडियो में और अभी भी आ सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है कि जब भी, भी जो अपन को एटम दे रखा है उसका या तो एटॉमिक नंबर आपको पता होना चाहिए, जैसे इस केस में एटॉमिक नंबर दे दिया तो उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख देंगे। 29 का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो होता है वो क्या होगा, आ, देखो यहाँ पे गड़बड़ हो गई, या 29 का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो होता है होना तो फोर एस टू और थ्री डी नाइन चाहिए, लेकिन आपको पता है हाफ फील्ड फुल फील्ड के लफड़े की वजह से यहाँ क्या होता है फोर एस वन और थ्री डी टेन होता है, ठीक है।
तो ये कर दिया। और कौन आता है 29 पे? 29 पे कॉपर आता है, ठीक है। तो ये अपन ने थोड़ा सा करेक्ट कर लिया। हाँ, तो ये था कॉन्फ़िगरेशन। अब दो इलेक्ट्रॉन निकालने, दो इलेक्ट्रॉन निकालेंगे, पहला इधर से जाएगा, दूसरा इधर से, तो क्या बन जाएगा configuration four S zero three D nine. उसके बाद अपन को थ्री डी नाइन का ऐसे डायग्राम बनाना है। डी में कितने ऑर्बिटल्स होते हैं? 5, ये अपन ने बना दी। और 9 इलेक्ट्रॉन भरेंगे तो 1 2 3 4 5, पहले सब में एक एक, 6 7 8 और 9, ऐसे करेंगे तो एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रह जाएगा। तो कितना अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है इसमें? 1। फिर इस फॉर्मूले में पुट कर देंगे। ये मैग्नेटिक मोमेंट निकालने का फॉर्मूला है, mu equal to root N N plus two, जहाँ एन की जगह अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रखेंगे। कितने अनपेयर्ड थे? एक, तो एक पुट कर दिया, 1 1 प्लस टू रूट थ्री आ गया। और पीछे यूनिट क्या लगाएंगे? Bohr magneton. नेक्स्ट अपने जिंक जो है ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है, तो ये अपन समझा चुके हैं। नेक्स्ट है कलर फॉर्मेशन को समझाना है और साथ में कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन समझाना है कि भाई ट्रांजिशन मेटल आयन कलर्ड क्यों बनाते हैं और कॉम्प्लेक्स क्यों बनाते हैं। तो देखो, transition metal ion generally have unpaired electron. Transition metal ion में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं और ये unpaired electron DD transition show करते हैं। अब डीडी ट्रांजिशन क्या होता है कि डी के जो 5 बॉक्स होते हैं वो आप अपने कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में आपने देखे होंगे, या तो 3 नीचे चले जाते हैं या 2 ऊपर चले जाते हैं या 2 ऊपर 3 नीचे, मतलब जैसा भी हो ये हो जाता है। अब इसमें यहाँ से इलेक्ट्रॉन यहाँ जंप करता है, इसे कहते हैं डीडी ट्रांजिशन। तो इस डीडी ट्रांजिशन होने के लिए एनर्जी क्या की जाती है? एब्जॉर्ब की जाती है, और फिर उस वो एनर्जी विजिबल रीजन की होती है। कैसी होती है? विजिबल रीजन की। और तो जितनी एनर्जी एब्जॉर्ब की जाएगी उसका कॉम्प्लीमेंट्री कलर जो है अपन को विजिबल होगा। कॉम्प्लीमेंट्री कलर का क्या मतलब होता है? जैसे कि मान लो कि ग्रीन एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है तो रेड कलर दिखेगा, या रेड कलर एब्जॉर्ब हो रहा है तो ग्रीन दिखेगा, ठीक है, तो उल्टा कॉम्प्लीमेंट्री कलर दिखेगा। तो transition metal ion coloured compound बनाते हैं, उसकी दो वजह है, एक तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होने चाहिए और एक क्या लिखेंगे कि डीडी ट्रांजिशन होता है। अगर किसी में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है तो वो कलरलेस होगा, जैसे कि अपन ने क्वेश्चन किए। दूसरा है कि कॉम्प्लेक्स क्यों बनाते हैं, कॉम्प्लेक्स मतलब कोऑर्डिनेशन कंपाउंड क्यों बनाते हैं, तो उसकी वजह है कि ट्रांजिशन मेटल आयन की साइज जो होती है वो छोटी होती है, हाई आयोनिक चार्ज होता है और डी ऑर्बिटल होने की वजह से ये किसी से क्या कर पाएगा, इन डी ऑर्बिटल में आ, मतलब लॉन पेयर ले पाएगा। अपन अगले चैप्टर में पढ़ेंगे, मतलब जो आपने कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में पढ़ा होता है कि जो अपने ट्रांजिशन मेटल या फिर जो भी कोऑर्डिनेशन बॉन्ड अपन को पढ़ाए जाते हैं उसमें एक मेटल आयन होता है और एक लिगेंड होता है। तो लिगेंड क्या करता है, लॉन पेयर देता है। तो मेटल आयन को क्या अवेलेबल करवाना चाहिए, एम्प्टी डी ऑर्बिटल अवेलेबल करवाने चाहिए। तो इनके पास एम्प्टी डी ऑर्बिटल होते हैं, इनका साइज स्मॉल होने की वजह से आयोनिक चार्ज ज़्यादा होता है। ये सारी चीज़ें कॉम्प्लेक्स बनाने में क्या करती है, हेल्प करती है।
नेक्स्ट लेते हैं कि ट्रांजिशन एलिमेंट जो होता है वो इंटरस्टिशियल कंपाउंड क्यों बनाता है। तो देखो ट्रांजिशन एलिमेंट जो होते हैं उनके अभी अपन ने समझे थे कि ट्रांजिशन एलिमेंट के बीच बीच में क्या होता है, इंटरस्टिशियल स्पेस। स्पेस तो सब में होता है, लेकिन ट्रांजिशन एलिमेंट का ये स्पेस इतना बड़ा होता है कि इसमें छोटे एलिमेंट जैसे कि कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन एकोमोडेट हो पाएंगे। तो क्या लिखेंगे, the lattice of transition metal contain large interstitial space which can accommodate small atom, इसलिए ये बना पाते हैं। नेक्स्ट है write the name of two metal which used in maximum composition in mix metal. तो मिस मेटल लेंथेनॉइड एलिमेंट के एलॉय को कहते हैं, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। उसमें लेंथेनॉइड होता है 95%, आयरन होता है 5%। तो अपन को दो मैक्सिमम लिखने थे तो ये लिख दिए। नेक्स्ट है calculate the value of magnetic moment, V plus two का निकालना है। तो सबसे पहले वेनेडियम का कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे, उससे पहले इसका क्या पता होना चाहिए अपन को, एटॉमिक नंबर। तो स्कैंडियम आता है 21 में, फिर टाइटेनियम आता है 22 पर, वेनेडियम आता है 23 पर, ठीक है। फिर वेनेडियम का कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, आर्गन 18, 4s2, 3d3, ठीक है। अब अपन V plus two का कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे, V plus two का लिखेंगे तो ये दो इलेक्ट्रॉन हटा देंगे, तो पीछे कितने बचे, 3d3। अब इसमें देखेंगे कि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं। तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन फिल करने के लिए अपन को कॉन्फ़िगरेशन फिल करते हैं, ये 1, ये 2 और ये 3। तो कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, 3, तो n की जगह 3 पुट कर देंगे, आंसर निकालेंगे। नेक्स्ट है which is the last element in lanthanoid series. Lanthanoid series का लास्ट एलिमेंट क्या होगा? तो लेंथेनॉइड कहाँ से कहाँ तक चलते हैं, सीरियम 58 से लुटेटियम 71 तक। तो लुटेटियम या लुटेशियम जो भी आप रीड करें वो इसका लास्ट एलिमेंट होगा। नेक्स्ट है अपन को दो चीज़ों के कारण बताने कि ट्रांजिशन एलिमेंट कैटालिस्ट क्यों बनाते हैं, transition element variable oxidation state क्यों शो करते हैं। तो कैटालिस्ट बनाने के दो कारण है, एक तो ट्रांजिशन एलिमेंट जो होते हैं उनमें मल्टीपल ऑक्सीडेशन स्टेट हो सकती है, ठीक है, और मल्टीपल ऑक्सीडेशन स्टेट जो होता है वो कैटालाइटिक रिएक्शन में हेल्प करता है। दूसरा, ये अपने डी ऑर्बिटल जो होते हैं उनका इस्तेमाल करके टेम्पररी बॉन्ड बना पाते हैं अपनी सरफेस पे। इससे क्या होता है कि जो ओरिजिनल बॉन्ड होते हैं वो वीक हो जाते हैं और आसानी से टूटते हैं, और एक्टिवेशन एनर्जी क्या चाहिए होती है, कम चाहिए होती है, ठीक है। तो ये दो वजह से ट्रांजिशन एलिमेंट जो होते हैं ज़्यादातर कैटालिस्ट की तरह इस्तेमाल किए जाते हैं। नेक्स्ट है वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट क्यों शो करते हैं, इसका कारण है, मेनली कारण है कि इनके पास अनपेयर्ड डी इलेक्ट्रॉन होते हैं, और इन अनपेयर्ड डी इलेक्ट्रॉन के साथ साथ इनके एन एस और एन माइनस डी जो इलेक्ट्रॉन है उनके बीच में एनर्जी गैप भी कम होता है। तो ये एन एस वाले इलेक्ट्रॉन को यूज करके भी ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं और फिर एन माइनस वन डी वाले इलेक्ट्रॉन को भी शो करके करते हैं। जैसे किसी भी एलिमेंट की जो पहली ऑक्सीडेशन स्टेट होगी ट्रांजिशन एलिमेंट में, वो इस बात पे डिपेंड करेगी कि उनके एन एस में कितने इलेक्ट्रॉन है। उसके बाद में एडिशनल कैसे होते जाएंगे, जितने अनपेड इलेक्ट्रॉन होंगे। जैसे इस बात को मैं समझाता हूँ, आप ध्यान से सुने। जैसे मैग्नीज का ये कॉन्फ़िगरेशन है, तो सबसे पहली ऑक्सीडेशन स्टेट तो होगी कि फोर एस में कितने इलेक्ट्रॉन है, कितने इलेक्ट्रॉन है, दो, तो इसकी पहली ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाएगी एम एन प्लस टू।
अब देखेंगे इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, तो डी फाइव की वजह से इसमें पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो एक एक करके जोड़ते जाएंगे, plus three, plus four, plus five, plus six, plus seven तक इसकी क्या होगी, वो हो जाएगी अपने क्या कहते हैं ऑक्सीडेशन स्टेट, ठीक है। तो ऑक्सीडेशन स्टेट वेरिएबल होने का कारण क्या है कि एन एस और एन माइनस वन डी के अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दोनों ही पार्टिसिपेट करते हैं। नेक्स्ट है write the electronic configuration of chromium. अब क्रोमियम और कॉपर दो के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पूछे जा सकते हैं। क्रोमियम जो होता है उसका कॉन्फ़िगरेशन होना चाहिए four S two three D four, ठीक है, और कॉपर का होना चाहिए four S two three D nine. लेकिन अनपेयर्ड सॉरी जो हाफ फील्ड और फुल फील्ड ऑर्बिटल होते हैं वो ज़्यादा स्टेबल होते हैं, तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ जंप करवा देंगे तो क्या हो जाएगा four S one three D five हो जाएगा, और इसमें एक जंप कराएंगे तो four S one three D ten हो जाएगा, और इस वजह से ये ये कॉन्फ़िगरेशन शो करते हैं। ऑफ बो का एक्सेप्शन है, तो क्या होगा four S one three D five, इसे आप ऐसे भी लिख सकते हैं आर्गन एटीन पहले थ्री डी फाइव और फिर फोर एस वन, ऐसे भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट है write the name and symbol of one trans uranic element. Trans uranic element कौन से होते हैं, जो यूरेनियम के बाद में आते हैं। यूरेनियम कौन से नंबर पे आता है, 92। 92 के बाद में आने वाले सारे ट्रांस यूरेनिक कहलाते हैं, तो 92 के जस्ट बाद वाला लिख देते हैं नेपच्यूनियम जो 93 पर आता है। नेक्स्ट है write the general oxidation state of lanthanoid, तो ये लेंथेनॉइड की जनरल ऑक्सीडेशन स्टेट है, ठीक है। नेक्स्ट है कि अपन को स्पिन ओनली फॉर्मूला, मतलब फॉर्मूला लिखना है जिसमें अपन मैग्नेटिक मोमेंट निकालते हैं, तो अभी ये अपन ने यूज भी कर चुके हैं, तो ये फॉर्मूला होता है, पीछे यूनिट लगा देंगे बोर मैग्नेटॉन। एक्टिनियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पूछा गया, ये अपन एक्टिनियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप प्रैक्टिस कर ले लेंथेनॉइड एक्टिनॉइड के एलिमेंट के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की। नेक्स्ट है कि write the name of element which show plus one oxidation state in first transition series. अब देखो मैंने अभी बताया कि जनरली क्या होता है कि पहली ऑक्सीडेशन स्टेट इस बात पे डिपेंड करती है कि एस में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो ट्रांजिशन एलिमेंट के सब के एस में कितने होते हैं, दो इलेक्ट्रॉन, तो जनरली प्लस पहली ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगी, प्लस टू होगी। लेकिन कॉपर और क्रोमियम में ऑफ बो प्रिंसिपल के एक्सेप्शन आते हैं, उनका कॉन्फ़िगरेशन होता है three D five four S one, अभी अपन ने देखा था three D ten four S one, तो इनके एस में कितना इलेक्ट्रॉन है, एक एक है, तो इनकी पहली ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो जाएगी, सी आर प्लस वन और सी you plus one. तो ये दो एलिमेंट फर्स्ट ट्रांजिशन एलिमेंट के plus one oxidation state show करते हैं। नेक्स्ट लेते हैं बोर्ड एग्जाम 2019 के क्वेश्चन। तो इसमें है कि ये क्वेश्चन जो है देखो बीच में राजस्थान बोर्ड का सिलेबस लगता था तो उसमें कुछ एक दो पॉइंट एक्स्ट्रा थे, तो उस पर ये भी एक क्वेश्चन है। तो ये था कि बेसिक नेचर जो होते हैं लेंथेनॉइड हाइड्रोक्साइड के, वो लेफ्ट टू राइट जाने पे घटते क्यों हैं। तो देखो लेफ्ट टू राइट जाने पर अपन सब जानते हैं कि साइज घटती है। साइज घटने से जो कैटायन की साइज घटती है तो उसकी पोलराइजिंग पावर बढ़ती है, और पोलराइजिंग पावर बढ़ने से कोवेलेंट करेक्टर बढ़ते हैं और आयोनिक करेक्टर जो होते हैं वो घटते हैं।
और आयोनिक करेक्टर घटेंगे तो आयन मुश्किल से बनेंगे, तो एसिडिक और बेसिक नेचर के लिए आयन बनाने पड़ते हैं। तो when we move left to right lanthanoid series size of element decrease, जिससे पोलराइजिंग पावर बढ़ती है, इससे आयोनिक करेक्टर घटेंगे और बेसिसिटी घटेगी। नेक्स्ट है write the name of two lanthanoid used in mixed metal. Again ये इंफॉर्मेशन अपनी बुक में नहीं दे रखी कि कौन से दो लेंथेनॉइड इस्तेमाल करते हैं, ये भी बीच में राजस्थान बोर्ड की बुक में दे रखे थे, मैं लिख देता हूँ आंसर सीरियम और लेंथेनम। नेक्स्ट है write the name of any one lanthanoid showing plus four oxidation state, ये अभी भी पूछा जा सकता है, तो वो सीरियम होता है, ठीक है। नेक्स्ट है अपने why transition element from interstitial compound, ये अपन कर चुके हैं। नेक्स्ट है the atomic radii of lanthanoid element decrease on moving from left to right, explain. Basically ये लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन का कारण पूछ रहा है, तो क्या कारण होता है, देखो मैंने यहाँ पूरा एक्सप्लेन कर दिया वैसे, बाकी शॉर्ट में देखें तो दो कारण क्या होते हैं, न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होता है और फोर एफ की शील्डिंग पावर क्या होती है, कम होती है। नेक्स्ट है write the electronic configuration of copper. Copper का क्यों पूछ रहे हैं, क्योंकि अगेन ये ऑफ वो का वो क्या कहते हैं अपने एक्सेप्शन है, ठीक है। तो आर्गन 18, थ्री डी टेन और फोर एस वन। नेक्स्ट है the atomic radii of element five D series. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अच्छा क्वेश्चन है कि फाइव डी सीरीज और फोर डी सीरीज, ये फोर डी सीरीज है और ये फाइव डी सीरीज है। तो फोर डी सीरीज और फाइव डी सीरीज के एलिमेंट जो एक ही ग्रुप में आते हैं उनकी एटॉमिक रेडियस सेम क्यों है? जैसे ऐसे भी पूछ सकते हैं कि जर्कोनियम और होफ्मियम की सेम क्यों है, नाम से भी पूछ सकते हैं। ऐसे भी पूछ सकते हैं इनकी कोई और प्रॉपर्टी करके भी पूछ सकते हैं कि वो सेम क्यों है। तो देखो जनरली ऊपर से नीचे जब आते हैं तो एक एडिशनल सेल जुड़ता है, इसकी वजह से साइज क्या होनी चाहिए, इंक्रीज होनी चाहिए, शुड इंक्रीज लिखा हुआ है। ऊपर से नीचे आएंगे तो साइज इंक्रीज होनी चाहिए, उस हिसाब से फाइव डी सीरीज वालों की साइज फोर डी से क्या होनी चाहिए, बड़ी होनी चाहिए। लेकिन लेफ्ट टू राइट जाने पे जो होता है चार्ज बढ़ता है, न्यूक्लियर चार्ज, उसकी वजह से साइज घटती है। लेकिन जनरली जब अपन लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन जुड़ता है, तो बोले तो न्यूक्लियस में भी सिर्फ एक चार्ज बढ़ता है। लेकिन यहाँ पे देखो फाइव डी सीरीज का पहला एलिमेंट है लेंथेनम और अगला एलिमेंट है हॉफमियम, और इसके बीच में फोर्टीन एलिमेंट आते हैं जो कि अपन को अपन जानते हैं कहाँ होते हैं, लेंथेनॉइड्स कहलाते हैं। और लेंथेनॉइड में लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन भी होता है, तो उनका 14 एलिमेंट का जो कॉन्ट्रैक्शन है वो इस एडिशनल सेल जुड़ने को काउंटर कर देता है, ये एक दूसरे के अपोजिट हो जाते हैं, इसकी वजह से बढ़ना चाहिए और लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन वो भी 14 एलिमेंट का, इसकी वजह से घटना चाहिए। तो ये एक दूसरे को काउंटर कर देते हैं, जिससे इसकी और इसकी साइज क्या हो जाती है, सेम हो जाती है। नेक्स्ट है write the correct electronic configuration of gadolinium. अब अगेन इसका क्यों पूछा हुआ है, क्योंकि गडोलिनियम में फोर एफ सेवन होता है, ये हाफ फील्ड होता है, इसकी वजह से ये कॉन्फ़िगरेशन है इसका।
ठीक है, तो ये आप अच्छे से याद रखें। नेक्स्ट है why the value of second ionization enthalpy of chromium और कॉपर इज हायर। तो देखो सेकंड आयोनाइजेशन एंथैल्पी जनरली ज्यादा ही होती है फर्स्ट से, लेकिन यहाँ कुछ जरूरत से ज्यादा होती है, उसका कारण बताना है। तो पहले अपन ने दोनों के कॉन्फ़िगरेशन लिख दिए, फिर एक एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया। अब जब इनमें से एक एक इलेक्ट्रॉन निकालते हैं तो ये दोनों हाफ फील्ड और ये कैसा हो गया, फुल फील्ड। अब अगर सेकेंड आयोनाइजेशन एंथैल्पी की बात करें तो इसका मतलब एक और इलेक्ट्रॉन निकालना है। तो क्योंकि ये सी आर प्लस में और सी you plus में जो है हाफ फील्ड और फुल फील्ड हो चुके हैं, तो अब इनमें से इलेक्ट्रॉन निकालना थोड़ा मुश्किल होगा और इस वजह से ये सेकेंड आयोनाइजेशन एंथैल्पी जो होती है और ज़्यादा होती है। तो due to which for second ionization enthalpy more energy is required, और ये वजह है कि उनकी ज़्यादा होती है। नेक्स्ट है मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सा एलिमेंट शो करता है, तो वो शो करेगा जिसके फोर एस में दो इलेक्ट्रॉन होने चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। अब ज़्यादा से ज़्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन क्या हो सकते हैं, थ्री डी फाइव वाले के पास हो सकते हैं, क्योंकि थ्री डी सिक्स में तो वापस पेयरिंग होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो फाइव इसके और टू इसके, तो एम एन जो है प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट तक शो कर सकता है। नेक्स्ट है write the name of metal element which present in brass. Basically brass एक एलॉय होता है जिसमें कॉपर और जिंक होता है। एक और याद कर ले ब्रॉन्ज जिसमें कॉपर और टिन होता है। नेक्स्ट अपने क्वेश्चन है what do you mean by lanthanoid contraction, कर चुके हैं। स्पिन ओनली मैग्नेटिक मोमेंट निकालना, ये भी अपन कर चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट है calculate the spin only magnetic moment of copper, ये अभी ऊपर वाला ही क्वेश्चन है, ये भी अपन कर चुके हैं। देखो कॉपर में क्या होगा अपने, आ, ये अपन ने पीछे एक किया था, तो पहले कॉपर का कॉन्फ़िगरेशन लिख देंगे, फिर सी यू प्लस टू का कॉन्फ़िगरेशन लिख देंगे, एक इलेक्ट्रॉन होता है यहाँ पुट कर देंगे, आंसर आ जाएंगे। ऐसे बार बार आ रहा है। Give reason of Z N C D और एच जी जो होते हैं वो ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है, ये अपन ने फर्स्ट क्वेश्चन किया था आज के वीडियो में, वही है तो करवा चुका हूँ। नेक्स्ट है write the name of component of brass, अभी किया है, ठीक है, कॉपर प्लस जिंक। इसके अलावा मेरी तरफ से कुछ और टॉपिक भी अच्छे से याद करना। एक तो देखो ये स्ट्रक्चर पूछा जा चुका है बुक में, इस वाले चैप्टर में चार स्ट्रक्चर है, आप इनके कलर और स्ट्रक्चर अच्छे से याद कर लें। और एक अपनी बुक में जो डी एन एफ ब्लॉक है उसमें सबसे पीछे कुछ एलिमेंट के वो दे रखे हैं, यूजेस दे रखे हैं। तो क्योंकि इस बार से एमसीक्यू और फिलअप्स काफ़ी आएंगे तो ये पूछे जा सकते हैं, तो मैंने यहाँ जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो लिख दिए। जैसे कॉइनेज एलिमेंट किसे कहते हैं, ग्रुप इलेवन को कहते हैं। यूके कॉपर कॉइन में कौन सा इस्तेमाल होता है, copper coated steel coin. Silver UK coin क्या होता है, कॉपर और निकल का एलॉय होता है, ठीक है। एस टू एस ओ फोर बनाते समय एस ओ टू के ऑक्सीडेशन में किस कैटालिस्ट का इस्तेमाल किया जाता है, वी टू ओ फाइव का। जिगलर नाटा कैटालिस्ट क्या होता है, इनके मिक्सचर को जिगलर नाटा कैटालिस्ट कहते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, जो पॉलीथीन बनाने के लिए कैटालिस्ट का काम करते हैं। हेबर प्रोसेस में किस कैटालिस्ट का इस्तेमाल होता है, एफ ई, जिसमें अमोनिया बनती है। हाइड्रोजनेशन ऑफ ऑयल, ये आपने टेंथ स्टैंडर्ड में भी पढ़ा होगा, निकल कैटालिस्ट का इस्तेमाल करते हैं। वेकर प्रोसेस में किस कैटालिस्ट का इस्तेमाल होता है, तो P D C L two.
जिसमें वेकर प्रोसेस में इथाइन जो होता है इथेनॉल में कन्वर्ट होती है। लाइट सेंसिटिव एलिमेंट होता है AgBr, इसकी वजह से इसे फोटोग्राफी में इस्तेमाल करते हैं। इस तरीके से अपन डी और एफ ब्लॉक के सारे जो PYQ थे, जिसमें अपन ने 10-11 साल में जो भी PYQ में क्वेश्चन आ रखे वो सब प्रैक्टिस किए। उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं अगले चैप्टर के वीडियो में, तब तक आप सब लोग खूब सारा हार्डवर्क कीजिए, खूब खुश रहिए, खूब मस्त रहिए। Thank you for watching.